Hello everyone, welcome to only IAS. तो इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई हैं और यूपीएससी रिजल्ट 2019 हम सबके सामने आ चुका है। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी एस्पिरेंट्स को OnlyIAS टीम की तरफ से हार्टिएस्ट कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहता हूं जिन्होंने इस बार यूपीएससी 2019 में फाइनल लिस्ट में अपना नाम सुनिश्चित किया है। वो हमेशा से हम एक सिंपल लाइन बोला करते हैं कि work hard in silence, let your success be your noise. तो इस पूरे सिचुएशन, इस पूरे सर्कमस्टांस को ये लाइन बहुत ही अच्छे तरीके से डिफाइन करता है। उन सभी लोगों ने जो शांतिपूर्ण इस बार मेहनत की थी, आज उनका सक्सेस हम सबके सामने है। वो चेहरे जो आज तक छिपे हुए थे, वो चमकते सितारे बनकर हम सबके सामने आए हैं और हमें खूब सारे लेसन सिखा के जाएंगे ये। अभी तक जितने भी इंफॉर्मेशन हमारे पास आए हैं उनमें से OnlyIAS कम्युनिटी के अंदर जिन्होंने सबसे अच्छी रैंक हासिल की है वो हैं पत्की मंदर जयंत राव। ट्वेंटी सेकेंड रैंक आई है इनकी इस बार यूपीएससी 2019 में। OnlyIAS टीम की तरफ से इनको ढेरों शुभकामनाएं और बधाइयां। इनके अलावा OnlyIAS कम्युनिटी की तरफ से बहुत सारे लोग हैं जो इस बार सेलेक्ट हुए हैं यूपीएससी 2019 में और इनका इन कंपाइलेशन बनाना थोड़ा सा समय ले रहा है। फिलहाल जिनका भी डिटेल हमारे पास आ रहा है हम उनके डिटेल्स अपने Telegram channel only IAS nothing else पर शेयर कर दे रहे हैं। तो जो भी थोड़ा भी उत्सुक हैं कि देखें जरा OnlyIAS कम्युनिटी की तरफ से ऐसे कौन-कौन से लोग सेलेक्ट हुए हैं और उनके डिटेल्स क्या हैं, तो एक बार जरूर से इस टेलीग्राम चैनल को विजिट करिए, OnlyIAS नथिंग एल्स आप सर्च कर सकते हैं। साथ ही साथ ये रिजल्ट हमेशा डुअल फीलिंग्स के साथ आता है। एक तरफ वो सभी लोग हैं जो खुशियां मना रहे हैं जिनका सिलेक्शन हो चुका है, और दूसरी तरफ वो वैसे लोग हैं जिन्होंने बहुत कड़ी मेहनत की थी इस बार, बट किसी कारणवश वो अपना नाम इस फाइनल लिस्ट में नहीं देख पा रहे हैं। OnlyIAS टीम की तरफ से उनको एक बहुत ही अच्छा सा मैसेज है कि आपको निराश नहीं होना है। आपको पता है कि आपने कितनी कड़ी मेहनत करके ये मुकाम हासिल किया है, ये नॉलेज गेन किया है, इसको वेस्ट नहीं होने देना है। आपको ना निराश होना है, ना पछताना है कि इस बार आपका नाम क्यों नहीं आया। हो सकता है कुछ एक मिस्टेक्स हुई होंगी जिससे आप अभी अनजान हैं, और उसको एक बार सोचने पर, अच्छे से सोचने पर आपको जरूर से उस कमी का पता चल जाएगा और आप नेक्स्ट ईयर एक अच्छे वॉरियर जैसे सामने आएंगे और इसी फाइनल लिस्ट में आप अपना नाम देख रहे होंगे। तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपको पछताने की जरूरत नहीं है, आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। जरूरत है आपको पॉजिटिव एटीट्यूड रखने की, जरूरत है एक ऑप्टिमिस्टिक बिहेवियर रखने की, जिससे कि आप और कड़ी मेहनत कर सकें। इस बार जो भी कमियां हैं उनको आप एक सिरे से निकाल सकें। आप अपने आप को एक बार सेल्फ इवैल्यूएट करिए, सेल्फ थिंकिंग की तरफ जाइए और देखिए कि क्या कमियां रह गई, क्या छूट गया ऐसा जो इस बार फाइनल लिस्ट में मेरा नाम नहीं आ सका है।
आप उन पर ध्यान दीजिए और जरूर उन कमियों को दूर करने की कोशिश करिए। नेक्स्ट ईयर इसी लिस्ट में आप अपना नाम देख सकते हैं। तो OnlyIAS टीम हमेशा उन सभी एस्पिरेंट्स के साथ है जो इस पूरे एग्जाम को कड़ी मेहनत से तैयारी कर रहे हैं और साथ ही साथ उनका डेडिकेशन इतना ज्यादा अच्छा है कि हम इंस्पिरेशन लेते हैं उन सभी लोगों से, उनके पढ़ाई करने के एटीट्यूड से, उनके हार्ड वर्किंग से, जो कि हमें इंस्पायर करता है कि हम आपके लिए इन टर्न अच्छे मटेरियल्स प्रोवाइड करा सकें, आपको गाइडेंस प्रॉपरली दे सकें। तो आप यूं ही कड़ी मेहनत करते रहें, कड़ी मेहनत से कभी भी पीछे मत जाएं। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। आगे आने वाले वीडियोस की सीरीज में हम आपको उन सभी एस्पिरेंट्स जो कि इस बार सिलेक्ट हुए हैं उनसे रूबरू भी कराएंगे, उनसे क्या सीखने को हमें मिल सकता है उनके बारे में भी हम जरूर से आप सबके सामने प्रेजेंट करेंगे। और भी जो भी एग्जॉस्टिव लिस्ट हमारे सामने अभी टाइम टू टाइम आते जा रही है उनका फाइनल कंपाइलेशन हम आपके सामने जल्द ही लेके आएंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। आगे आने वाले इस वीडियो के सीरीज में हम उन सभी एस्पिरेंट्स को आपके सामने लेके आएंगे, आपसे रूबरू कराएंगे जिन्होंने इस बार फाइनल लिस्ट में अपना नाम दर्ज कराया है। तो once again a very congratulations to all such aspirants those who have made their final name in the list. और इस वीडियो को देखने वाले अगर ऐसे कोई भी एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने इस बार अपना नाम सुनिश्चित किया है फाइनल लिस्ट में और वो हमारे साथ अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं तो info@onlyias.com पे जरूर से शेयर करें। Thank you very much for your patience. Have a nice day.